यह कहानी एक छोटे से पक्षी की है एक पक्षी जो एक जंगल में रहती थी एक पेड़ के उपड़ उस पेड़ और उस पक्षी में बहुत प्रेम था प्यार था यह तो प्रेम वहीं उसी पेड़ पे रहती थी खेल दी खाती थी एक रोन कि उस जंगल में एक आग लग जाती है वह आग दीरे पूरे जंगल को खाने लगती है ये देख बाकी सारे पशु पक्षी वहां से भागते हैं पर ये जो छोटी सी पक्षी होती है ये कुछ अलग करती है ये जाती है एक पास के तालाब में अपने पंखो को भिगोती है वापिस आती है फड़ फड़ आती है और पानी की कुछ दो चार बूंदे उस पेड़ पे गिराती है फिर जाती है फिर पंखो को फड़ पड़ आती है और पानी की दो चार बूंदे फिर से पेड़ पे गिराती है इसा वो करती रहती, यह देख जितने भी बाकी जानवर होते हैं, बड़े हैरान हो जाते हैं, बड़े परिशान हो जाते हैं, वो पूछते हैं उसे, यह तुम क्या कर रही हो, तुम इतनी छोटी सी हो, तुम पगला गई हो, तुम इतनी चोटी सी हो, तुम पगला गई हो, त तुम्हें क्या लग रहे हैं, तुम इसको भुजा सकती ओ? तो उसका जवाव होता है, वो सुन... दिल बड़ा खुश होता है वो कहती है मैं वो कर रही हूं जो मैं कर सकती है I am doing what I can अब आप सोचेंगे ये मैं आपको क्यो बता रहा हूं जनाब बात यू है कि आज उस जंगल की आग की तरह हमारा पर्यावरन जल रहा है हमारे पेड जल रहे हैं, हमारी नदिया सूख रहे हैं और आज उस पक्षी की तरह हमारे पास एक चॉइस है या तो हम वो करें जो हम कर सकते हैं या हम उन जानवरों की तरह भाग सकते हैं मैंने अपना चॉइस किया है मैंने एक कैमपेइन स्टार्ट किया है जो कि इशा फाउंडेशन जो सद्गुरू जगी वासुदेव द्वारा शुरू किया गया है उनका एक इनिशिटिव है उनका एक मुवमेंट है कावेरी कॉल जिसके तहत वो कुछ 242 करोर ट्रीज लगा रहे हैं कावेरी बेसिन पे मैंने मेरा जो कैमपेइन है मैं उसके थूप उनका सपोर्ट कर रहा हूं और मैं चाहता हूं कि आप सब मेरे इस कैमपेइन में मेरी हिल्प करें इसका लिंक मैं आपको नीचे दे दूँगा जिसके थूँ आप इस कैमपेइन को सपोर्ट कर सकते हैं आप चाहे एक पेड लगाएं या दस यह दस हजार एक पेड या एक सैपलिंग की कॉस फॉटी टू रूपीज है अब आप सब के मन में कुछ सवाल हो सकते हैं इस फॉर्टी टू नंबर क्यों टू फॉर्टी टू करोर टीज क्यों लगने चाहिए यह सारा प्रोसेस कितना ट्रांसपेरेंट है यह सारे पेड कब तक लगेंगे इन सारे सवालों की जानकारी में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूगा आप उसे देखें समझें अगर इसके बाद भी आपको लगता है कुछ आपके मन में सवाल है तो आप मेरी इमेल आइडी जो की नीचे मेंशन होगी उस पे लेखें और मैं जितना जल्दी हो सकता है आप तक पहुचूंगा आज इस वीडियो को खतम करने से पहले बस मैं एक चीज आप सब को याद दिलाना चाहता हूँ कि इस चॉइस हमारे पास है और हमें इसे एक्सरसाइस करना चाहिए कि हम वो करें जो हम कर सकते हैं या हम भागें नमस्क्राइब झार को